Hi everyone, welcome back to my channel Helpi Neha. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन से पाँच साल तक के बच्चों को क्या-क्या पढ़ाना चाहिए, क्योंकि जैसा कि हम देख रहे हैं कोविड की वजह से बहुत से बच्चों के एडमिशन नहीं हो पाए हैं या जिनके एडमिशन हो भी गए हैं उन बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस में बैठाना और समझाना काफ़ी मुश्किल होता जा रहा है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ दो सब्जेक्ट्स यानी इंग्लिश और हिंदी के बारे में, और मैथ्स और evs के बारे में मैं अपने अगले वीडियो में बताऊंगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए एंड लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। Let's start the video. तो बच्चे को कुछ भी पढ़ाने से पहले सबसे पहले हमें उसे कुछ बेसिक मैनर्स सिखाने चाहिए। बेसिक मैनर्स में जो थ्री मैजिकल वर्ड्स होते हैं यानी sorry, thank you and please, ये बताना चाहिए और इनके क्या-क्या यूजेस हैं। इसको कुछ इस तरह से हम बता सकते हैं कि जैसे अगर हमें किसी से कुछ मांगना है तो प्लीज़, किसी चीज़ को मिलने पर थैंक यू, और कोई गलती हो जाने पर या कुछ भी गलत काम करने पर सॉरी। और इसके साथ ही हमें ये भी बताना चाहिए कि अपने बड़ों को सुबह उठकर गुड मॉर्निंग, रात में सोने से पहले गुड नाइट, गुड इवनिंग, इस तरह के जो अभिवादन होते हैं, इस तरह की जो बेसिक एटिकेट्स होते हैं, ये हमें बच्चे को सबसे पहले सिखाना चाहिए। इसके लिए आप प्रॉप्स यूज़ कर सकते हो, आप डिफरेंट पिक्चर्स का यूज़ कर सकते हो और आप उसे खुद भी प्रैक्टिस करके बता सकते हो कि इस तरह से आपको बोलना चाहिए। तो अब आगे बढ़ते हैं हम सब्जेक्ट्स की ओर, और सब्जेक्ट्स में सबसे पहला सब्जेक्ट जो है वो है इंग्लिश। इंग्लिश को पढ़ाने के लिए हम जनरली क्या स्टार्ट करते हैं, सभी को पता होगा ए बी सी डी। तो जनरली जब ए बी सी डी हम बच्चों को ओरली सिखाते हैं तो हमें यहीं से ही स्टार्ट करना चाहिए। और कई बार हम बच्चों को पढ़ा तो देते हैं बट जब हम उनसे सुनते हैं तो बच्चे उनके सिक्वेंसिंग और उनके ऑर्डर में को मिस कर जाते हैं, बीच-बीच में थोड़ा गड़बड़ कर जाते हैं। तो हमें उनको ऐसे सिखाना चाहिए कि उनके ऑर्डर और सिक्वेंसिंग को बच्चे मिस ना करें और वो अच्छे से उनको लर्न करें। अगर आपका बच्चा साढ़े तीन साल का है या साढ़े तीन साल से ऊपर का है तो हमें उसे लिखना भी सिखाना चाहिए। और लिखने के लिए सबसे पहले उसे हमें पेंसिल पकड़ना सिखाना चाहिए कि पेंसिल कैसे पकड़ते हैं। और अब डायरेक्टली अगर बच्चा पेंसिल नहीं होल्ड कर पा रहा है तो आप कोई मोटी चीज़ जैसे आप क्रेयॉन्स का यूज़ कर सकते हो, उससे जो बच्चे की फिंगर्स की जो ग्रिप है वो अच्छी बनती है और हैबिट पड़ने के बाद वो धीरे-धीरे पेंसिल पकड़ना भी सीख जाता है। तो अब जब लिखने की बात आती है तो डायरेक्टली हमें उसे ए बी सी डी नहीं देना है, क्योंकि ए बी सी डी हम उसको ओरली बता सकते हैं, बट लिखने के लिए सबसे पहले हमें कुछ लाइन से स्टार्ट करना चाहिए। जैसे कि हमें उसे बताना चाहिए स्टैंडिंग लाइन क्या है या स्लीपिंग लाइन क्या है, और इस जब लाइन स्ट्रेट लाइन क्या है, सारी लाइंस बताने के बाद हमें उसे कर्व सिखाने चाहिए। कर्व के बाद फिर circle, half circle, semi circle, इस तरह से हमें उसको सिखाना चाहिए। डायरेक्टली ए बी सी डी नहीं बतानी चाहिए, क्योंकि लाइंस जब बच्चा सीखने लगता है तो तभी वो alphabet को बना पाएगा। तो लाइंस को आप बनाने के लिए आप ट्रेसिंग का यूज़ करिए। ट्रेसिंग के लिए बहुत सारी बुक मिलती हैं मार्केट्स में, आप वहाँ से ले सकते हो। और अगर आप बुक भी नहीं लेना चाहते तो आप घर पे भी ईजिली शीट्स बना सकते हो, जैसे कि आप डॉट डॉट करके उसको स्टैंडिंग लाइन या स्लीपिंग लाइन करा बना के दे दो और बोलो कि इसको ट्रेस करो। जब बच्चे को ट्रेसिंग अच्छे से आ जाए तो ट्रेसिंग के साथ आप उसे, जैसे आपने उसको स्टैंडिंग लाइन सिखाई तो अब आप उसे ऐसे alphabet सिखाइए जो कि स्टैंडिंग लाइन से बनते हों, जैसे एल, ई, इस तरह से। डायरेक्टली आप उसे ए से मत सिखाइए। फिर उसके बाद जो, जो लेटर कर्व से बनते हैं जैसे सी, बी, पी, आप उसको इस तरह से बताइए। और उसके बाद फिर सेमी सर्कल, फुल सर्कल, उनसे जो alphabet बनते हैं उनको लिखना सिखाइए। तो तीन से चार साल तक के बच्चे को A B C D capital small पढ़ना आना चाहिए और उसको रिकॉग्नाइज करना भी आना चाहिए। जब आप बच्चे को A B C D orally में सिखाएं तो आप कोशिश करें कि उसके साथ उसके फोनिक साउंड भी पढ़ाएं, जैसे ए से ए एप्पल, बी से ब बैट, सी से क कैट, कुछ इस तरह से आप पढ़ाइए। बहुत से लोग मैंने देखा है कि इस तरह से पढ़ाते हैं, ए से एप्पल, बी से बॉल, सी से कैट। तो जब बच्चे आगे पढ़ते हैं, मतलब जब आप इसको टू लेटर वर्ड्स ज्वाइन करके पढ़ाओगे या थ्री लेटर वर्ड्स ज्वाइन करके पढ़ाओगे तो बच्चे को पढ़ने में अब दिक्कत आएगी। तो आप उसको फोनिक के साथ ही पढ़ाइए, ए से एप्पल, ए से ए एप्पल, बी से ब बैट, इस तरह से पढ़ाइए तो बच्चे को आगे का जो उसका बेस होगा वो उसका मजबूत होगा और वो रीडिंग के लिए उसको कोई भी परेशानी नहीं होगी। ये सारी चीज़ें जब बच्चों को आ जाए तब आप उसको धीरे धीरे वॉवल बता सकते हो कि वॉवल्स क्या हो सकते हैं, कॉन्सोनेंट बता सकते हो कि कॉन्सोनेंट क्या हो सकता है। इसकी तरह इसी तरह आप उसको ओरल में अपोजिट वर्ड्स भी बता सकते हो, जैसे कि ब्लैक काला, ब्लैक मतलब ब्लैक का अपोजिट वाइट, या फिर टॉल मतलब लंबा और उसका अपोजिट शॉर्ट। तो इस तरह से करके आप इंग्लिश की स्टार्ट कर सकते हो और बच्चे को जो बेसिक कंसेप्ट है वो आप समझा सकते हो। अब हम बात करते हैं कि हिंदी में हमें बच्चों को क्या-क्या पढ़ाना चाहिए। तो हिंदी में जनरली जो हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हमें इस बच्चों को स्वरमाला बतानी चाहिए, यानी कि अ से आहा तक, और इसके साथ साथ उनका क्रम भी क्या होता है और उससे होता क्या है, जैसे अ से अनार, आ से आम, कुछ इस तरह से आप उसको पढ़ा सकते हैं और उसके आप मदद पिक्चर्स से आप उसको बता सकते हैं बच्चे को। फिर जब बच्चों को ये आ जाए, उनका क्रम आ जाए, फिर धीरे धीरे करके व्यंजन के एक एक अक्षर जो पहले आसान हो बनाने में, वो आप शुरू कर सकते हैं। एकदम आपको ऑर्डर से पढ़ाने बताने की ज़रूरत नहीं है, तो आप ऐसे शुरू कर सकते हो।
और इसके लिए आप बच्चों को व्यंजन के लिए आप फ्लैश कार्ड का भी यूज़ कर सकते हो कि फ्लैश कार्ड में डिफरेंट डिफरेंट पिक्चर्स आते हैं कि ये से अनार है, फिर आप उसको दिखाओ ये कौन सा है, तो मतलब उसको बच्चे को पहचानना भी आना चाहिए कि ये कौन सा अक्षर है। तो इस तरह से आप हिंदी भी बता सकते हो। ये जो मैंने वीडियो बनाया है ये मैंने प्ले ग्रुप और nursery के बच्चों के लिए बनाया है। अगर आप किसी और क्लास का भी जानना चाहते हो कि किस क्लास के बच्चे को क्या-क्या पढ़ाना चाहिए, तो अगर आप कमेंट करके मुझे बताएंगे तो मैं उसका भी वीडियो आपके लिए बना दूँगी। और कुछ भी पढ़ाने से पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप बताना चाहती हूँ कि अगर आप चाहते हो कि आपका बच्चा अच्छे से पढ़े तो सबसे पहले तो आप एक रूटीन को फॉलो करिए। मतलब ये नहीं कि आपने एक दिन पढ़-, पढ़ा दिया और फिर दो दिन छोड़ दिया, फिर तीसरे दिन पढ़ाया, तो इससे बच्चे का मन पढ़ने में नहीं लगता है। आपको एक दिन में, मतलब आपको दिन में कम से कम एक से डेढ़ घंटे अपने बच्चे को लेकर बैठना ज़रूर चाहिए, तभी बच्चे को पढ़ना आएगा कि उसका वो एक रूटीन बनेगा कि मुझे अब मेरा पढ़ाई का टाइम हो रहा है। दूसरी टिप ये है कि बच्चे पे ज़्यादा स्ट्रेस और लोड मत डालिए। बच्चा एक ही दिन में नहीं सीखेगा, अगर आप उसकी रेगुलरली प्रैक्टिस कराएंगे धीरे धीरे तभी वो सीख पाएगा। आप उससे जोर ज़बरदस्ती मत करिए कि एक दिन में ही बच्चा सीख जाए। तो गाइज़ ये था मेरा वीडियो इंग्लिश और हिंदी के बारे में। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में evs की और मैथ्स की बात करने वाली हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना एंड कमेंट सेक्शन पे मुझे ज़रूर बताना कि वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching.